हेलो एवरीवन, इन इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं DFT की नेक्स्ट प्रॉपर्टी time reversal के बारे में। तो देखो ये time reversal क्या क्या कहती है। अगर हमारे पास एक्स एन जो सिग्नल है वो डिस्क्रीट और पीरियोडिक है, एक हमने एक्स एन सिग्नल लिया जो कि डिस्क्रीट और पीरियोडिक है, अगर इसका DFT हमें मालूम है जो कि एक्स के है, कैपिटल एक्स के, ठीक है, हमसे ये प्रॉपर्टी क्या कहती है, अगर हम इसका time reversal या फोल्डिंग कर दें, ठीक है। देखो जो DFT हम पढ़ते हैं उसमें सर्कुलर सर्कुलर फोल्डिंग ली जाती है, यानी सर्कुलर रिवर्सल लेंगे टाइम का। तो वो कैसे लिखने का तरीका देखो, ये जो हमेशा लिखा रहेगा इस टाइप से लिखा रहेगा, एक्स ऑफ माइनस एन तो लिख दिया, इसके सफिक्स में लिखा रहता है या तो कैपिटल एन लिख दो या लिख दो मोड एन, ठीक है, एक ही बात है। ये मोड एन या कैपिटल एन क्या बता रहा है कि इसका time circular shift circular time reversal किया गया, ठीक है। तो चाहे यहाँ पे मोड एन लिख दो या कैपिटल एन लिख के छोड़ दो, एक ही बात है, ठीक है। तो इसका DFT आता है, ठीक है। बस कैन ये मोड जो या कैपिटल एन जो केवल अगर मोड एन लिखा हो या एन लिखा हो, इससे बस समझ जाना कि ये सर्कुलर के बारे में, ठीक है। तो यहाँ पे भी क्या हो जाएगा, जैसे एन को माइनस एन से रिप्लेस कर दिया, ऐसे ही के भी माइनस के से रिप्लेस हो जाता है। और क्योंकि हम पढ़ रहे हैं DFT, इसमें पढ़ते हैं हम क्या, इसमें क्या करते हैं सर्कुलर फोल्डिंग। तो यहाँ पे क्या कर देंगे, मोड एन लिख देंगे, ठीक है। ये एन क्या बता रहा है इसका पीरियड। तो इसी पे बेस देखो क्वेश्चन करने वाले हैं। इसकी फोल्डिंग थोड़ी अलग होती है लीनियर से, ठीक है, लीनियर से बिल्कुल अलग होती है। देखो सर्कुलर कैसे करते हैं, अभी तक हमने किया नहीं है लेकिन आज करेंगे। हमसे कह रहा एक एक्स एन है उसका सिग्नल है, देखो एग्जांपल लेंगे यहाँ पे, एक एक्स एन सिग्नल है और उसका एक्स के हमें गिवन है चार पॉइंट DFT यानी एन की वैल्यू फोर है, कैपिटल एन की। तो हमसे एक्स ऑफ माइनस एन की DFT क्या होगा वो पूछा गया। तो देखो कैसे निकालेंगे, सबसे पहले मैं निकालने दिखाता हूँ एक्स ऑफ माइनस एन कैसे निकालेंगे, ठीक है। उसी से एक बार एक्स ऑफ माइनस एन निकालने सीख गए तो एक्स ऑफ माइनस के भी ऐसे निकाल लेंगे, क्योंकि दोनों चीज़ें गिवन है। यहाँ पे देखो x x of minus N को कैसे निकालते हैं, ये एक्स एन दे रखा। पहले यहाँ पे थोड़ा सा कंसेप्ट समझाता हूँ, ये किस टाइप से इसको कैलकुलेट किया जाता है। एक्स एन को लिख लिया हमने यहाँ पे, ये है वन टू थ्री फोर। देखो ये तो क्या एन इक्वल्स टू ज़ीरो वाली पोजीशन, ठीक है, ये तो चेंज नहीं होती है जब सर्कुलर फोल्डिंग करते हैं, तो यानी वन तो सेम रहने वाला। उसके बाद तुम्हें फाइंड करनी है n equals to n, n equals to n by two position, ठीक है। यहाँ पे एन की वैल्यू कितनी है, कैपिटल एन की फोर, तो हमें फाइंड करनी है एन बाई टू, यानी फोर को टू से डिवाइड करो यानी टू, जहाँ पे टू पोजीशन आ रही होगी, ये तो जीरो है, ये अगले वन होगी, ये टू होगी, तो ये होगी एन बाई टू पोजीशन। इसी को मिरर इमेज की तरह मिरर की तरह लेना, ठीक है, एन बाई टू पोजीशन। तो देखो जब इसको एक्स ऑफ माइनस एन निकालेंगे, यहाँ से कैसे निकालेंगे, यहाँ पर इसके नीचे लिख दे रहा हूँ, ठीक है, ये जो जीरो वाली पोजीशन है सेम, एग्जैक्टली सेम, ठीक है, कोई चेंज नहीं। अब देखो यहाँ पे एन बाई टू पोजीशन वाला वो इसको मिरर इमेज की तरह समझना एकदम, ठीक है, ये क्या है एक तरह से मिरर। अब ये किसका काम कर रहा है, इसको मान लो एक तरीके से मिरर, ये है हमारा मिरर। अब मिरर में क्या करते हैं, जो राइट वाली चीज़ें हैं वो लेफ्ट में आ जाएंगी, लेफ्ट वाली राइट में चले आएंगी। मगर यहाँ पे कैसा है, एक गलती मत कर देना, ठीक है, पोजीशन को इंटरचेंज करना है यहाँ पे केवल, ठीक है, इंटरचेंज। यहाँ पे देखो टू, टू को रिप्लेस करेंगे फोर से, फोर को रिप्लेस करेंगे टू से। ऐसे अगर आगे एलिमेंट होता तो उसको उससे रिप्लेस करते, इसको उससे रिप्लेस करते, ठीक है, इस टाइप से। तो यानी टू की जगह फोर चला जाएगा, फोर की जगह टू, जो मिरर पोजीशन है वो तो अपनी जगह रहेगी, ठीक है। देखो ये कुछ लीनियर से अलग है एकदम, यहाँ पर आ जाएगा फोर, जो मिरर वाली पोजीशन है वो वहीं पर रहने वाली है, और जो टू की जगह चला जाएगा फोर, सॉरी फोर की जगह आ जाएगा टू। ऐसे करते हैं फोल्डिंग, ठीक है। अब देखो एक्स ऑफ माइनस एन निकाल लिया, एक्स ऑफ माइनस के भी निकाल लेंगे ऐसे ही। ये तो एन इक्वल्स टू जीरो वाली पोजीशन बिल्कुल सेम। देखो प्रैक्टिस है, अगर पहले वीडियो को पोस्ट करना और इसको करने की कोशिश करो, फिर मिलाना, ठीक है। तो ये तो जीरो वाली पोजीशन। अब फाइंड करो n, n equals to two, n by two वाली पोजीशन। तो इसमें चार पॉइंट है, इसमें भी चार पॉइंट होंगे, इसमें तो कोई दिक्कत है नहीं। तो वन टू ये आ जाएगी एन बाई टू पोजीशन, क्योंकि इसी के, के अबाउट लेना हमें इसकी mirror image n by two. ये हो गई हमारी एन बाई टू पोजीशन, ठीक है। तो बस रिप्लेस कर देंगे, ये रिप्लेस होगा इससे, ये रिप्लेस होगा इससे, ठीक है, करस्पॉन्डिंग। तो एक्स ऑफ माइनस के हम यहाँ पे निकालने DFT, एक्स ऑफ माइनस के आ जाएगा, एक्स ऑफ ज़ीरो वाली पोजीशन सेम टेन यानी अपनी जगह रहेगा, उसके अलावा बस उनको पलट देना। तो माइनस टू प्लस जे की जगह आ जाएगा minus two minus two J, इसको बस इंटरचेंज कर दिया हमने। N by two position same रहती है और ये minus two plus two J चला जाएगा minus two minus two J की जगह, तो minus two plus two J. तो ये देखो लीनियर में हम क्या करते थे, उसमें थोड़ा अलग रहता था, इसमें कुछ अलग है, ठीक है। सर्कुलर में तो सर्कुलर की पहचान मैंने बता दी कैसे पहचानना है, यहाँ पे लिख लो मोड एन एक बार, ठीक है, एन लिख लो या मोड एन लिख लो, ये उसकी पहचान के लिए। यहाँ पे लिखो मोड एन, नहीं तो पता ही नहीं चलेगा, ठीक है। सर्कुलर है, उसको ब्रैकेट में, इसको एक और ब्रैकेट, कैपिटल सारा ब्रैकेट के बाहर होता है वो। इस टाइप से निकालते हैं इसकी सर्कुल, इस टाइप से जब भी क्वेश्चन रहेगा तो इसकी आ, जो फोल्डिंग है इस टाइप से की जाएगी। तो ये लीनियर फोल्डिंग और सर्कुलर फोल्डिंग में काफ़ी डिफरेंस है। ऐसे ही जो लीनियर शिफ्टिंग होती थी, सर्कुलर फोल्डिंग होती थी, वो भी इससे डिफरेंट रहेगी, ठीक है। एक क्वेश्चन मैं देता हूँ यहाँ पे, सभी इसका आंसर करने वाले हैं। यहाँ पे देखो एक एग्जाम्पल, ये एग्जाम्पल देख रहा हूँ होमवर्क के लिए, और यहाँ पे सभी को इसका आंसर देना, मुझे बताना है। एक एक्स एन सिग्नल मैं दे रहा हूँ यहाँ पे और सभी उसका आंसर करेंगे, ठीक है। एट पॉइंट DFT दे रहा हूँ मैं, ठीक है। Four five one two zero minus one, दो तीन चार पाँच छः सात, और यहाँ पे लिख लो, चलो फिफ्टी। कितने पॉइंट हो गए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ। तो हमसे बताना एक्स ऑफ माइनस एन क्या होगा, ठीक है। इस बार मैंने आठ पॉइंट का लिया, ठीक है। सभी इसका आंसर करेंगे कमेंट में, इसी टाइप से बिल्कुल करना है, ठीक है, जैसे ऊपर किया हमने। ऑर्डर को अच्छे से याद रखना, ठीक है, एक बार। आई होप आप लोगों को ये प्रॉपर्टी समझ आई होगी। नेक्स्ट वीडियो में हम टाइम शिफ्टिंग के बारे में बात करने वाले हैं, ठीक है। Okay, thank you. Next video में मिलेंगे नेक्स्ट प्रॉब्लम के साथ।